नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि देसी मुर्गियों के छोटे चूजों की चोंच कट करनी चाहिए या फिर नहीं। यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल कि देसी मुर्गियों के छोटे चूजों की चोंच कट करनी चाहिए या फिर नहीं। यह सवाल आपके मन का है, यह सवाल मेरे मन का है। आज भारतवर्ष में जहाँ जहाँ पर देसी मुर्गी पालन होता है वहाँ पर हर एक मुर्गी पालक भाई यहाँ पर पूछ रहा है कि जो देसी मुर्गियों के चूजे हैं उनकी चोंच कट करनी चाहिए या फिर नहीं। अब आपके मन में यह सवाल क्यों उत्पन्न हुआ होगा? तो देखिए दोस्तों कि जो छोटे-छोटे मुर्गियों के चूजे होते हैं वह क्या करते हैं कि आपस में लड़ झगड़ते हैं और ऐसे में कुछ चूजों की जान जा सकती है। ऐसे में अगर हम चोंच कट करेंगे तो उसके माध्यम से आपस में लड़ झगड़ना थोड़ा कम होगा और हमारे फार्म की मॉर्टिलिटी जो छोटे चूजों की है वह कम हो सकती है। तो ऐसे में चोंच कट करना फायदे का सौदा है या फिर हमारा इससे लॉस हो सकता है। इसके बारे में सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। वीडियो अंत तक देखते हुए यदि आप सभी को वीडियो पसंद आ जाए तो ज़रूर वीडियो को यहाँ पर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए ज़रूर वीडियो को शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए वीडियो की लिंक को ज़रूर शेयर कर दीजिए। यदि आपका सब्सक्राइब रहा होगा तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से मैं यहाँ पर हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूँ कि आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को तो मैंने यहाँ पर अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को मैं अपना ही तो मानता रहूँगा। और यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हैं तो चैनल को कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आप सभी को यहाँ पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के जो छोटे छोटे चूजे हैं क्या इनकी चोंच कट करनी चाहिए? आखिर देसी मुर्गियों के छोटे चूजों की चोंच कट करने से हमारा फ़ायदा होगा या फिर नुकसान होगा, इसके बारे में आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं, इसलिए वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहिए। दोस्तों, मैं वीडियो की शुरुआत करूं और आपके सवालों के जवाब दूं उससे पहले आप सभी के लिए खुशखबर है कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से एक नया व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। अगर आप इस व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो मुफ्त में जुड़ सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक, आइए लिंक को टच कर दीजिए और मुफ्त में हमारे साथ जुड़ जाइए।
उसी के साथ साथ दोस्तों, जो देसी मुर्गी पालक भाई है कि आज तक उन्हें सिखाने वाला कोई नहीं था, समझाने वाला कोई नहीं था, लेकिन इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से हमने एक पहल की है कि आज कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात महाराष्ट्र की सीमाओं से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक जिस मुर्गी पालक भाई को देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय करके इस व्यवसाय से लाखों का मुनाफा कमाना है, उसे हम सिखाएंगे, हम दिखाएंगे, समझाएंगे। तो ऐसे में हम क्या करते हैं दोस्तों कि इसके लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम स्टार्ट कर चुके हैं। ऐसे में हम क्या करते हैं समझाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, हम उत्पादन से लेकर बिक्री तक पूरी जानकारी देते हैं, जिसमें कि हम क्या करते हैं कि मुर्गियां और चूज़ों का सबसे ज़्यादा खर्चा फीड पर होता है, तो 80% फीड का खर्चा किस प्रकार से कम करना है इसकी सटीक जानकारी दी जाती है। उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि देसी मुर्गियों के लिए और चूज़ों के लिए शेड महत्वपूर्ण है। तो ऐसी परिस्थितियों में जो मुर्गियां है, जो चूजे है, तो उनके लिए कम से कम लागत में कम से कम जगह में शेड किस प्रकार से बनाया जाए कि जो शेड 12 माह बदलने वाले मौसम में उनकी सुरक्षा कर पाए और साथ ही साथ में कम से कम लागत में तैयार होने वाला यह शेड हो, जिससे कि आने वाले जंगली जानवरों से, जंगली वहां पर पशुओं से उनकी सुरक्षा हो पाए। उसी के साथ साथ दोस्तों, जो हमारे पास शेड है उसमें कम से कम जगह में ज़्यादा से ज़्यादा मुर्गे और चूज़े बैठ पाए, इसके लिए सफल शेड किस प्रकार से बनाना है इसके बारे में सटीक जानकारी हम देते हैं। उसी के साथ साथ दोस्तों, हैचरी का इस्तेमाल करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा चूज़ों का प्रोडक्शन किस प्रकार से प्राप्त करना है और हमारे पास जो चूज़े निर्माण हो जाएंगे तो उनकी ब्रूडिंग, फीडिंग और वैक्सीनेशन किस प्रकार से करना है इसकी सटीक जानकारी दी जाएगी। उसी के साथ साथ दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात कि जो देसी मुर्गियाँ हो, जो देसी चूज़े हो, तो इन पर बीमारी ना आए, इसलिए टीकाकरण कब और किस प्रकार से करना है इसकी जानकारी, और बीमारी आने के बाद तत्काल प्रभाव से कौन सी दवा देनी है इसके बारे में जानकारी आपको दी जाएगी। उसी के साथ साथ दोस्तों, आपके पास तैयार होने वाली देसी मुर्गी, देसी मुर्गा, देसी अंडा, देसी चूजा, इनके मार्केटिंग के लिए भी हम सपोर्ट आपको ज़रूर करेंगे। तो ऐसे में दोस्तों, अगर हम यहाँ पर जो है बात करेंगे तो आपकी हर समस्या का सोल्यूशन उत्पादन से लेकर बिक्री तक हम करने वाले हैं। इसलिए देसी मुर्गी पालन करके अगर आप लाखों का मुनाफा इस व्यवसाय से प्राप्त करना चाहते हैं तो आज ही आप इंडियन मुर्गी पालन के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ सकते हो। इंडियन मुर्गी पालन के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ने के लिए दोस्तों आप कॉल कर, कर दीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। जैसे ही कॉल आएगा दोस्तों फ़ोन उठाऊंगा मैं, उसके बाद विस्तार से आपको जानकारी दूंगा। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन के लिए बहुत आसान प्रोसेस है कि आपको क्या करना है, व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपका नाम, पूरा पता, छह अंकों का पिन कोड, नहीं तो आधार कार्ड का अगला पिछला फोटो भिजवाना है। बस इतना करने के बाद दोस्तों मैं आपको मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठाईस चार सौ आठ यानी eight two six five zero double eight four six zero भेजूंगा। इस पर पाँच सौ रुपये इसका स्क्रीनशॉट भिजवाना है।
बस इतना करने से दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर उत्पादन से लेकर बिक्री तक ऐसी सटीक जानकारी मिलेगी जिससे दुनिया की कोई भी ताकत इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से आपको वंचित नहीं कर पाएगी। तो चलो दोस्तों, हमारा जो मुख्य सवाल है उसका जवाब यहाँ पर लेते हैं। तो सवाल क्या है कि जो मुर्गियाँ हैं दोस्तों हमारी, तो उनके छोटे छोटे चूज़े जो मशीन से निकले हुए होंगे, तो वह क्या करते हैं कि आपस में लड़ते झगड़ते हैं और जिसकी वजह से मॉर्टेलिटी फार्म की बढ़ती है। तो ऐसे में आपने पूछा है कि सोल्यूशन के तौर पर यदि हम छोटे चूज़ों की चोंच कट कर दे तो क्या चलेगा, इसके फ़ायदे क्या है, नुकसान क्या है, समझाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, अगर आप छोटे छोटे चूज़ों की चोंच कट करोगे तो उससे उनका आपस में लड़ना झगड़ना कम होगा। हाँ, सौ प्रतिशत कम होगा, ये लाख टके की बात है। लेकिन अगर बड़े पैमाने पर आप छोटे चूज़ों की चोंच कट करोगे तो आगे चल के क्या है कि इनका जो धब्बा, अधिक धब्बा था कि बाबा इनको ये देसी मुर्गियां है, तो ये खत्म हो जाएगा। ऐसे में चोंच कट करेंगे तो बिक्री में दिक्कत आएगी, चोंच कट नहीं करेंगे तो मॉर्टलिटी हो सकती है। ऐसे में उपाय क्या है समझाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है कि जब हमारा देसी मुर्गी का छोटा चूज़ा 10-12 दिन का हो जाए तो ऐसी परिस्थितियों में छोड़ एक नेल कटर लेना है, ये हम नाखून काटने के लिए जो इस्तेमाल करते हैं ना वो। और लेने के बाद क्या करना है दोस्तों कि जो सामने वाली साइड है नॉमिनल उसको कट करना है, यानी कि थोड़ा सा ही कट करना है। इससे जो तीर के जैसा आगे चोंच का भाग आया हुआ होता है वह कट हो जाएगा। तो आपस में जब ये लड़ेंगे झगड़ेंगे तो वो जो कैपेसिटी ऑफ द डैमेजेशन होती है वो खत्म हो जाएंगी। इससे क्या होगा कि वह चूजा आपस में लड़ेगा झगड़ेगा तो भी डैमेज ज़्यादा नहीं होगा, मॉर्टेलिटी कम हो जाएगी। और उसके बाद केसोल अगर दे दोगे, केसोल एक दवा है, इसका इस्तेमाल करने से चोंच आपको एक माह में रिकवर होती हुई दिखाई देगी। यह एक इलाज है। और इसके साथ साथ क्या करना है दोस्तों, हमें जब चूज़ा एक माह का हो जाए तो बाहर क्या करना है, गोबर का खाद लेना है, दस बाय दस का एक गड्ढा करना है, उसमें डालना है और चारों तरफ से हरी नेट लगा देनी है, ऊपर से नीचे, ऊपर से और साइड से। और उसके बाद दिन भर क्या करना है, छोटे चूज़ों को वहाँ पर छोड़ देना है। चूज़े क्या करेंगे, उनके चोंच को काम मिल जाएगा तो आपस में लड़ेंगे झगड़ेंगे नहीं। और ये चोंच भी हमने 10-12 दिन में कट की है तो उसकी वजह से भी अगर आपस में थोड़ा बहुत लड़ेंगे झगड़ेंगे तो कोई डैमेज वहाँ पर नहीं होगा। तो फिर आपको चोंच कट करना है या नहीं, तो चोंच कट करना है दसवें बारहवें दिन थोड़ी सी कट कीजिए, उसके बाद केसोल का डोज दे दीजिए। और उसके बाद दोस्तों जब चूज़ा एक माह का हो जाए तो बाहर दस बाय दस का एक गड्ढा बनाकर उसमें गोबर का सड़ा हुआ खाद डाल दीजिए, चारों तरफ से नेट और ऊपरी साइड से नेट लगा दीजिए और अंदर चूज़ों को छोड़ दीजिए, बस आपका काम हो जाएगा। तो चोंच कट करना सही है या गलत है, तो थोड़ी सी चोंच कट करना सही है, लेकिन एक माह के ऊपर का चूज़ा हो जाएगा तो उसके बाद चोंच कट करने से आपको बिक्री के लिए बहुत दिक्कतें आ सकती है।
तो यह दोस्तों आपके सवाल का जवाब था जो मैंने बहुत साफ मन से आपको दिया। जो मुझको यहाँ तक एक्सपीरियंस था वो मैंने आपको बताया, शेयर किया। इसके साथ टमाटर कट करके उसको नमक लगाकर डाल दीजिए। जो चक्की के नीचे का आटा होता है दोस्तों, वह आटा बहुत सस्ता मिलता है, उसके छोटे छोटे गोले बनाकर उनको डाल दीजिए, इससे बहुत फ़ायदा होगा। अगर ऐसे सभी तरीके करोगे तो आपके जो मुर्गियों के छोटे चूज़े हैं वो आपस में लड़ेंगे, झगड़ेंगे नहीं और आपके फार्म का छोटे चूज़ों का मॉर्टेलिटी रेट है दोस्तों वो बढ़ेगा नहीं। तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे सॉल्यूशन मैं आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग में देता हूँ, जिसकी वजह से मेरे साथ जुड़ा हुआ मुर्गी पालक भाई आज लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहा है। यदि आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है, इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है, तो आप भी देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने के लिए उत्पादन से लेकर बिक्री तक जानकारी देने वाले इंडियन मुर्गी पालन के जो है दोस्तों ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ सकते हो। इंडियन मुर्गी पालन के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ने के लिए आपको संपर्क करना है चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। जैसे ही आप कॉल करोगे दोस्तों, मैं फ़ोन उठाऊंगा, विस्तार से आपको जानकारी दूंगा। उसके बाद व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपको पूरा नाम, पूरा पता, छः अंकों का पिन कोड, नहीं तो आधार कार्ड का अगला पिछला फोटो भिजवाना है। इतना करने के बाद आप सभी को मैं मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ यानी eight two six five zero double eight four six zero भेजूंगा। इस पर पाँच सौ रुपये भेजकर आपको स्क्रीनशॉट भिजवाना है। इतना करने से दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर हमारे मार्गदर्शन में देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से आपको कोई वंचित नहीं कर पाएगा। साथ ही साथ में दोस्तों आपकी सेवा करने के लिए हमने व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। इंडियन मुर्गी पालन के व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, आइए लिंक को टच कर और मुफ्त में हमारे साथ जुड़ जाइए। तो दोस्तों आज का यह पूरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख कर भेजिए। पसंद आया होगा ज़रूर लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना। तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से मैं यहाँ पर हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूँ कि आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को मैं अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हैं तो चैनल को कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आप सभी को समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त Uday lad आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आप सभी को मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।